वह कौन है ना व्यक्ति था जो विदेश में रहकर भी अठारह की क्रांति पर पैनी नज़र रखे हुए था और न्यूयॉर्क डेली ट्रिब्यून में उसने इस क्रांति पर इक्कीस लेख लिखे, ठीक है ना? ऑप्शन आपके सामने है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए कार्ल मार्क्स। अगला प्रश्न है, अठारह की क्रांति आरंभ हुई, है ना, कब हुई? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए दस मई। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे कि अठारह के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था, ठीक है ना? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, लॉर्ड कैनिंग। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है, है ना, अगला प्रश्न है कि अठारह की क्रांति, है ना, से पूर्व अफवाहें फैल रही थी, कौन सी अफवाह सही है, ठीक है ना? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, उक्त सभी अफवाहें फैल रही थी। ये सब जो है ये सभी अफवाहें फैल रही थी, तो सभी सही है। इस अनुसार से आपका आंसर होगा ऑप्शन डी, है ना। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि अठारह की क्रांति के दौरान, है ना, सागर एवं आसपास के क्षेत्रों में किसने अंग्रेजों को परेशान किया? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, है ना, इनमें से सभी ने। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे कि किस महिला ने, है ना, सतारा, उज्जैन, ग्वालियर आदि में 1838 से अठारह तक अंग्रेज के विरुद्ध षड्यंत्र किया? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, महारानी बैजाबाई सिंधिया। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है, चलिए अगला प्रश्न है कि रानी लक्ष्मीबाई का जन्म किस स्थान पर हुआ था? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, है ना, काशी। चलिए अब अगला प्रश्न आपके सामने है कि पटना में अठारह की क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो देखिए ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, पीर अली। अगला प्रश्न आपके सामने है कि क्रांति के दमन के बाद कौन क्रांतिकारी नेता नेपाल गया? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, ये दोनों, यानी कि नाना साहब और बेगम हजरत महल, ये दोनों गए। तो इस अनुसार से आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि निम्नलिखित में से किस महिला ने, है ना, अठारह की क्रांति में भूमिका निभाई? चलिए तो आपके सामने ऑप्शन है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि रानी लक्ष्मीबाई को और किस नाम से जाना जाता था? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, है ना, इनमें से सभी नामों से। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे कि सागर में अंग्रेज पुरुष, है ना, महिलाओं एवं बच्चों को कितने दिनों किले में शरण लेकर रहना पड़ा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, 222 दिन। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि सागर में 1 जुलाई अठारह को, ठीक है ना, विद्रोह का आरंभ किसने किया? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, शेख रमजान। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने कि अठारह के गदर को किसने किसने क्रांति कहा है? ऑप्शन आपके सामने है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, कार्ल मार्क्स। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है, है ना, कि तीन फरवरी अट्ठारह को सागर में विद्रोह का दमन किसने किया? ऑप्शन आपके सामने है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, है ना, हरजू रोज। चलिए अब अगला प्रश्न आपके सामने है कि तात्या टोपे, है ना, के अंग्रेजों को अधिक छकाया, उसे किस स्थान पर 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ, है ना, को फांसी दी गई? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, शिवपुरी। अगला प्रश्न है कि झोकनबाग हत्याकांड 8 जून को कहाँ पर हुआ? तो ऑप्शन आपके सामने है। इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, झांसी। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है, ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आपके सामने है कि वह कौन सा, है ना, वह कौन व्यक्ति था जिसने 1842 के बुलेंदा विद्रोह, है ना, बुंदेला विद्रोह के दमन में अंग्रेजों की, है ना, मदद की थी। अगर अठारह की क्रांति के दौरान उसने विद्रोहियों का साथ दिया और अंग्रेजों को अत्यधिक परेशान किया, ठीक है ना। तो देखिए ऑप्शन आपके सामने है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, है ना, बख्त वली। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके सामने है कि बिहार में अठारह के विद्रोह का प्रमुख नेता कौन था, है ना, या थी? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन, है ना, डी, यानी कि कुंवर सिंह। चलिए अब आते हैं अगला प्रश्न पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि व्यप व्यपगत के सिद्धांत का संबंध, है ना, किससे है, ठीक है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, है ना, डलहौजी से। अगला प्रश्न आपके सामने है कि दक्षिण भारत में किस स्थान पर विद्रोह हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, है ना, इनमें से सभी जगह। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बुंदेलखंड के किस स्थान पर, है ना, हुरोज के दमन चक्र के समय विद्रोही नेता तांत्या टोपे, रानी लक्ष्मीबाई, है ना, राव साहब बख्तवली, है ना, बख्त वली, मर्दन सिंह एवं, ठीक है, अली बहादुर द्वितीय आदि एकत्रित हुए थे, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बाईस का, है ना, सी, यानी कि काल पी। चलिए अब अगला प्रश्न है कि हुरोज, है ना, ने किस नगर में, किस नगर के, है ना, सामरिक महत्व को अत्यधिक माना है एवं उसे जबलपुर से भी अधिक महत्वपूर्ण बताया है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, सागर। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि अठारह की क्रांति के प्रमुख नेता बहादुर शाह जफर को, है ना, हडसन ने कहाँ से गिरफ्तार किया था? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, हुमायूं के मकबरे से। अगला प्रश्न है अठारह की क्रांति का, है ना, तत्कालिक कारण क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, चर्बी वाले कारतूस। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि द ग्रेट, है ना, रिवोल्ट नामक पुस्तक किसने लिखी? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, अशोक मेहता। अगला प्रश्न है कि अवध में अठारह की क्रांति का नेतृत्व किसने किया? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, बेगम हजरत महल। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि बीबी घर, है ना, कत्तेल आम सत्रह जुलाई को कहाँ पर हुआ? ऑप्शन आपके सामने है, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, कानपुर। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे कि सैनिकों द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली राइफल का नाम क्या था जो अठारह के विद्रोह का कारण बनी? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, एनफील्ड। चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न आपके सामने है कि अठारह के विद्रोह के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, है ना, पामर्स्टन। अगला प्रश्न आपके सामने है कि अठारह के विद्रोह के समय, है ना, भारत का बादशाह कौन था? ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, बहादुर शाह द्वितीय। अगला प्रश्न आपके सामने है कि अठारह के विद्रोह को किसने सर्वप्रथम, है ना, मतलब कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा? ठीक है ना, ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, है ना, वी डी सावरकर। ठीक है।
तो प्यारे बच्चों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट कर बताएं और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। तो चलिए हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।